Hello friend, welcome to friends at the rate preparation. इस चैनल पर मैं लेके आता हूं आपके लिए एजुकेशनल वीडियो। इस वीडियो में मैं डिस्कस करने वाला हूं Kendriya Vidyalaya Sangathan के अंदर एडमिशन प्रोसेस की इंफॉर्मेशन। एक स्पेशल प्रोविजन होता है Kendriya Vidyalaya के अंदर जिसमें सिंगल गर्ल चाइल्ड के लिए फीस एग्जम्प्ट होता है, यानी इनकी फी नहीं लगती है। किस कंडीशन में नहीं लगती पहले इसे ही समझना होगा। देखिए, एक पेरेंट्स है जिसके सिर्फ एक ही बच्चा है और वो जो बच्चा है उनकी एक गर्ल चाइल्ड है और गर्ल चाइल्ड भी सिंगल गर्ल चाइल्ड है, यानी कि एक ही लड़की है, तो उनकी फ़ी Kendriya Vidyalaya के अंदर नहीं लगती है। यानी कि पेरेंट्स है और पेरेंट्स के अलावा उनका एक बच्चा है और वो जो बच्चा है वो गर्ल चाइल्ड होना चाहिए सिर्फ, यानी कि उसका ना तो ब्रदर होना चाहिए ना ही उसकी सिस्टर होनी चाहिए। तो इस कंडीशन में उस पेरेंट्स को किसी भी तरह की फ़ी Kendriya Vidyalaya के अंदर नहीं देनी पड़ती है। इसके रिगार्डिंग में Kendriya Vidyalaya ने, जैसे आप देख सकते हो ये पुराना लेटर है जिसके अंदर ये इन्फॉर्मेशन पहले भी दी जा चुकी है कि उन्हें एक एफिडेविट तैयार करवाना होता है और ये जो एफिडेविट है वो फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट यानी कि एसडीएम से उन्हें एक लेटर बनवाना होता है और इस लेटर में ये डिक्लेरेशन देनी होती है कि उनका एक ही बच्चा है और वो जो बच्चा है वो गर्ल चाइल्ड है। तो इस कंडीशन में उन्हें फीस नहीं देनी पड़ती है। बाकी डिटेल में मैं आपको बताऊंगा कि क्या-क्या प्रोसेस होता है एडमिशन का, वो सारी जानकारी आपको इस वीडियो में मिलेगी। तो देखिए, ये ध्यान रखना है और ये जो ये जो एफिडेविट बनवाना है इसमें ध्यान ये रखना है कि जिस एरिया में आप रहते हैं उसमें जो एफिडेविट आप बनाएंगे वो तहसीलदार के नीचे रैंक के आदमी का आपको नहीं बनवाना है, यानी कि जो फर्स्ट क्लास जुडिशियल मजिस्ट्रेट है उनके के अंडर ही आपको जाकर के एक एफिडेविट तैयार करवाना है। देखिए, इसके रिगार्डिंग में पहले भी सूचना Kendriya Vidyalaya के अंदर संगठन के द्वारा पहले भी दी जा चुकी है कि इकलौती संतान वो भी पुत्री होनी चाहिए जिनकी विद्यालय विकास निधि यानी कि वीवीएन जिसे हम लोग बोलते हैं, इसमें उनकी कोई फीस नहीं लगेगी और साथ के साथ जो कंप्यूटर फी होती है इसके अंदर भी कोई फी नहीं लगेगी। थोड़ा सा समझना होगा कि क्लास वन से लेकर के क्लास वन और जैसे देखिए ट्वेल्थ तक अगर हम फीस की बात करें, एक स्ट्रक्चर की बात करें, तो यहाँ पे वीवीएन जो होता है फिफ्टीन हंड्रेड क्वार्टरली उनको देना होता है और थ्री हंड्रेड जो होता है ये कंप्यूटर फी लगती है। ठीक है, तो इस तरह की जो फीस है इन सिंगल गर्ल चाइल्ड की कंडीशन में इनकी नहीं लगेगी, यानी कि उनको रियायत दी जाएगी। तो ठीक है, तो इसके रिगार्डिंग में उन्हें, जैसे मैंने आपको थोड़ी देर पहले ही बताया कि उनके फर्स्ट क्लास ऑफिसर से उन्हें एक डिक्लेरेशन देनी होगी और उस डिक्लेरेशन में वो बताएंगे कि उनकी सिर्फ इकलौती संतान है, वो पुत्री है। ठीक है, और इसके रिगार्डिंग में जैसे आपको अब तक पता लग चुका होगा कि एक एफिडेविट तैयार करना है और ये एफिडेविट किस टाइप का होना चाहिए उसके बारे में थोड़ा समझ लेते हैं। देखिए, एक एफिडेविट इस टाइप का होगा जैसे आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं। इस एफिडेविट में आप एक डिक्लेरेशन देंगे कि I am father of, जो भी आपका बच्चा है, बच्चे का नाम आपका नाम आ जाएगा और ये सारी डिक्लेरेशन देंगे कि आप सिटीजन ऑफ इंडिया है और आपकी जो बच्ची है वो रियल डॉटर है, आपकी खुद की डॉटर है और उसका डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे मेंशन करेंगे और ये सारी कंडीशन जैसे यहाँ पे आप स्क्रीन पर देख रहे हैं ये सारी कंडीशन मेंशन करेंगे कि इस डॉटर के ना ही इसके कोई ब्रदर है ना ही सिस्टर है। इनकेस फर्दर अगर इन फ्यूचर में अगर आप फैमिली प्लानिंग करेंगे तो उसकी इन्फॉर्मेशन आप स्कूल को प्रोवाइड करेंगे। और ये एफिडेविट आपको हर साल प्रोवाइड करनी होती है जब भी बच्चा आपका नेक्स्ट क्लास में जाता है, यानी कि आपको ये डिक्लेयर करना होता है कि आपका एक ही बच्चा है और वो क्या है, सिंगल गर्ल चाइल्ड है। तो ये एफिडेविट आप में ये सारी इन्फॉर्मेशन प्रोवाइड करेंगे एडमिशन के टाइम पर, ठीक है। इसके अलावा एक हंड्रेड रुपीज़ वाले स्टाम्प पेपर पे भी आपको ये इस तरह से एफिडेविट तैयार करेंगे। और इस तरह की जो चीज़ें या जैसे आप ये स्क्रीन पर देख रहे हैं कि यहाँ पे आप डिक्लेरेशन देंगे कि भाई आप एज ए पेरेंट्स जो भी बच्चे का नाम है और ये सारी डिक्लेरेशन देंगे कि आप इस जगह पे रहते हैं, अब बच्चे का डेट ऑफ बर्थ ये है और आप ये अंडरटेकिंग दे रहे हैं कि आपका जो बच्चा है वो एक ही बच्चा है, वो सिंगल गर्ल चाइल्ड है। और फर्दर फ्यूचर में जो भी चीज़ें होंगी, यानी कि आपका कोई बच्चे का कोई भाई या बहन होता है तो इसकी इन्फॉर्मेशन आप बाद में स्कूल को जरूर प्रोवाइड करेंगे और हर साल आपको ये एफिडेविट देनी होगी। तो आई होप आपको ये सिंगल गर्ल चाइल्ड की कंडीशन समझ में आ गई होगी कि किस तरह से इसमें एडमिशन फ़ी में या फिर बाकी चीज़ों में एग्जम्पशन मिल सकता है, ठीक है। तो एडमिशन प्रोसेस अभी स्टार्ट होना है, उससे पहले अगर आप इस कंडीशन के अंदर सेटिस्फाई करते हैं, यानी आपका एक ही बच्चा है और वो भी गर्ल चाइल्ड है, तो आप इस बेनिफिट को आप ले सकते हैं। इसके लिए आपको जो एफिडेविट जैसे मैं आपको बता रहा हूँ, ये एफिडेविट पहले से बनवा के रख लीजिए ताकि एडमिशन के टाइम पे आपको किसी भी तरह की प्रॉब्लम ना हो सके। बाकी एडमिशन से रिलेटेड जैसे क्या रूल्स होते हैं इसके रिगार्डिंग में वीडियो मैं पहले ही बना चुका हूँ, जिसका लिंक मैंने नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। आप उस वीडियो को देख करके समझ सकते हैं कि Kendriya Vidyalaya Sangathan के अंदर एडमिशन प्रोसेस कैसा होता है और उसके अंदर किस कैटेगरी कैटेगरी से या फिर किस प्रोसीजर से बच्चे का एडमिशन होता है, वो सारी जानकारी आपको उसके अंदर मिल जाएगी। यानी कि एडमिशन रूल्स की एक वीडियो है, उसे जरूर देखिएगा, ठीक है। बाकी जैसी कोई अपडेट आती है तो मैं आपको इस चैनल के थ्रू आपको हमेशा अपडेट प्रोवाइड करूंगा, ठीक है। तो वीडियो को लाइक कर दीजिए ताकि ऐसी इन्फॉर्मेशन से रिलेटेड वीडियो मैं आपके लिए टाइम टू टाइम लेकर आ सकूँ। और हाँ, channel friends at the rate preparation को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर प्रेस करिए ताकि न्यू वीडियो की नोटिफिकेशन आपको मिल सके। इसके अलावा मेरा एक और चैनल है, मेरे नाम से है, मिस्टर Krishna Shah, वहाँ पे भी आप इसको सब्सक्राइब कर लीजिए ताकि वहां पे भी कोई वीडियो डालूं ना मैं, उसकी नोटिफिकेशन भी आपको मिल सके। कोई डाउट है, कुछ पूछना चाहते हो तो नीचे कमेंट में लिख के भी पूछ सकते हो। इसके अलावा आप मुझे Instagram पे फॉलो कर सकते हो, जहां मैसेज पे अपने एडमिशन से रिलेटेड जो भी डाउट्स है उसे आप डायरेक्टली मुझसे पूछ सकते हो, ठीक है। मेरी आईडी है at the rate mister Krishna Shah Instagram की, ठीक है। चलिए फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। आज के लिए इस वीडियो में इतना ही है। Thanks for watching, bye bye.